जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. और आज बात इंटरनेट को लेकर सुप्रीम कोर्ट के निर्देश की। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार 10 जनवरी को जम्मू-कश्मीर में अस्पतालों, शैक्षणिक संस्थानों जैसी सभी जरूरी जगहों पर इंटरनेट सेवा बहाल करने का निर्देश दिया है।
Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
यह निर्देश देते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में बोलने की स्वतंत्रता अनिवार्य तत्व है। इंटरनेट का उपयोग करने का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत एक मौलिक अधिकार है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने यह तय कर दिया है कि इंटरनेट आपका मौलिक अधिकार है और अब इस मौलिक अधिकार के साथ ही देश की उन तमाम राज्यों की सरकारों पर दबाव बनेगा जो कि बिना वजह से अलग-अलग इलाकों में इंटरनेट बंदी करते आए हैं। इस फैसले के साथ ही आज आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां भी हम दे रहे हैं, लेकिन उससे पहले आपसे पूछते हैं कुछ सवाल। क्या आप जानते हैं कि संविधान का अनुच्छेद 19 आखिर है क्या और इसके तहत हमें कौन से अधिकार मिले हुए हैं? और क्या आप जानते हैं कि देश के एक राज्य ने करीब 3 साल पहले ही इंटरनेट को मूलभूत अधिकार घोषित कर दिया है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 भारत के नागरिकों के लिए कुछ चीज़ों की स्वतंत्रता की बात करता है। अनुच्छेद उन्नीस एक के तहत ये हमारे मौलिक अधिकार हैं जिन्हें हमसे कोई भी नहीं छीन सकता। सुप्रीम कोर्ट ने इसी मौलिक अधिकारों के तहत अब इंटरनेट को भी बता दिया है। अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत सभी नागरिकों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है। अब अनुच्छेद उन्नीस एक बी के तहत बिना हथियार किसी जगह शांतिपूर्ण इकट्ठा होने का अधिकार सभी लोगों को मिला हुआ है। अनुच्छेद उन्नीस एक सी के तहत संघ या संगठन बनाने का अधिकार हमारा संविधान हमें देता है। अनुच्छेद उन्नीस एक डी के तहत आपको भारत में कहीं भी स्वतंत्र रूप से घूमने का अधिकार प्राप्त है। अनुच्छेद उन्नीस एक ई के तहत भारत के किसी भी हिस्से में रहने और बसने का अधिकार आपको संविधान देता है। इसके साथ ही अनुच्छेद उन्नीस एक जी आपको कोई भी व्यवसाय, पेशा अपनाने या व्यापार करने का अधिकार भी देता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 1 जहां मौलिक अधिकारों की बात करता है, वहीं अनुच्छेद उन्नीस दो के तहत इन अधिकारों को किस तरह से सीमित किया जाए ये बताया गया है। उन्नीस अनुच्छेद उन्नीस दो में कहा गया है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से किसी भी तरह से देश की सुरक्षा, संप्रभुता और अखंडता को नुकसान नहीं होना चाहिए। इन तीनों चीज़ों के संरक्षण के लिए अगर कोई कानून है या बन रहा है तो उसमें भी बाधा नहीं आनी चाहिए। और इन सब के बीच सुप्रीम कोर्ट तो अब इंटरनेट को मौलिक अधिकार बताया है, लेकिन भारत का एक राज्य ऐसा है जिसने अब से करीब 3 साल पहले ही इसे लोगों का मूलभूत अधिकार घोषित कर दिया था और वो देश का सबसे शिक्षित राज्य केरल है। दरअसल मार्च 2017 में ही केरल ने हर नागरिक के लिए भोजन, पानी और शिक्षा की तरह इंटरनेट को भी मूलभूत अधिकार की श्रेणी में रखा था। अपने बजट में इस राज्य ने करीब 20 लाख गरीब परिवारों तक इंटरनेट की सुविधा पहुंचाने के लिए योजना भी बनाई थी और फंड भी आवंटित किया था। इसके तहत केरल में फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क परियोजना पर करीब 1548 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। योजना को पूरा करने में का लक्ष्य 2020 तक रखा गया है। अब ऐसे में आपको अपनी सरकारों से इंटरनेट जैसी मौलिक अधिकार पर खुलकर आज़ादी मांगनी चाहिए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहाँ सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।